यह आप देख सकते है, manage winning result यानि की result change हो सकता है नमस्कार दोस्तो, आज के वीडियो में हम जानेंगे color prediction की tricks के बारे में और उसके पहले हम ये बात कर लेते हैं कि क्या सच में color prediction में कोई trick काम करता भी है या नहीं दोस्तो, अगर आप color prediction से पैसे कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो जरूर देखे और अगर आप color prediction की trick ढुंटे ढुंटे ये वीडियो पे आ गया है तो भी ये वीडियो आप जरूर देखे क्योंकि YouTube की history में ये पहली बार हो रहा है कि कोई इतना detail में वीडियो बना रहा है और मैं जो है बहुत analysis किया हूँ, इस चीज़ पे उसके बाद ये वीडियो बना रहा हूँ तो please वीडियो end तक जरूर देखेगा तो दोस्तो सबसे पहली बात कि color prediction है क्या? तो दोस्तो ये website है, एक game है जिसमें आप लोगों को यहाँ पे कुछ timing, कुछ countdown दिया जाता है और वो हर color prediction में अलग-अलग होता है एक minute का हो सकता है, तीन minute का, पांच minute का या दस minute का और यहाँ पे आपको जो है guessing time देते है किसी-किसी application में जो है 5 minute का time होता है तो उसमें 2 minute आपको जो है guess करने के देते है और जो बाकी के 30 second होते है, उसमें आपको जो है waiting time देते है और वो 30 second में कुछ भी नहीं होता, सिर्फ आपको result का इंतिजार करना होता है और बाकी सारी जो games है, उसमें 5 यच 6 second का होता है लेकिन waiting time तो होता ही है और ये color prediction क्या दावा करती है जितने भी color prediction है, उसमें red color होता है, green color होता है और 0 से 9 number होते है तो दोस्तों यहाँ पे अगर guessing time में आपको पूछा जाता है कि red आएगा है, green आएगा दो color में से कोई भी एक और आपको जो है guess करना है और यहाँ पे आपने सही guess कर लिया उसके बाद waiting time जब खतम होगा और उसके बाद जो result आएगा उसमें आपने जो guess किया है, वो आया तो आपने जितना भी amount लगाया हो उसका दो गुणा आपको मिल जाता है और यहाँ पे 0 से 9 नमबर भी दिये जाते है तो उसका क्या मतलब है तो यहाँ पे red color जो होता है उसके सामने जो है 0, 2, 4, 6, 8 यानि कि even numbers आते है और green में 1, 3, 5, 7, 9 यानि कि odd number आते है और color prediction website वालों का ये दावा है कि अगर आप number guess करते है तो उसका 9 गुणा आपको return मिलता है तो अगर आपको लगता है कि red आएगा और उसके सामने आप 0 से 8 में से कोई भी select कर लेते है और वो आता है तो आपको उसका 9 गुणा मिलेगा तो अब बात कर लेते है कि दोस्तो यहाँ पे trick क्या है क्या यहाँ पे कोई भी trick अगर हम apply करते है तो वो क्या मतलब काम करेगी क्योंकि YouTube पे बहुत सारे हम वीडियोस देखते है कि color prediction की tricks कोई तो कोई जो है मतलब not pen लेके बैठ जाता है sin, theta, alpha, beta plus, minus, into सब करके आपको बताते है not pen में तो क्या वो सही है तो दोस्तो आगे हम आपको यह भी बताएंगे कि reality क्या है इन सब चीज़ों की reality of color prediction तो दोस्तो मैं आपको बता दूँ कि मैंने जो analysis किया है वो मैं आपको यहाँ पे खुल के बताने जा रहा हूँ कोई आपको नहीं बताएगा आपको YouTube पे यह सर्च करना है कि how to create color prediction website तो दोस्तो आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जहाँ पे logo के number भी मिल जाएंगे वो आपको application बना के भी देंगे और आपको source code भी देंगे जहाँ से आप अपना खुद का website बना सकते है तो दोस्तो यहाँ पे कितना बड़ा जोल हो रहा है यह मैं आज आपको बताने वाला हूँ तो अगर आप किसी के पास source code खरिटते है तो वो आपको admin panel देता है यानि कि अगर आप अपना website बनाते हो तो वो जो है आपको source code देगा और admin panel देगा तो दोस्तो अब हम बात करते है कि admin panel में क्या क्या होता है तो मान लो कि किसी बंदे ने color prediction website बना दिया या तो फिर अभी जितने भी color prediction website चल रही है उनके मालिकों के पास भी admin panel होगा तो होता क्या है कि जब वो जो amount हम place करते है कुछ guess करते है उसके बाद वो जो admin panel होता है उसमें उस मालिक को उस website के मालिक को दिखता है total wallet balance of all users यानि कि मान लो कि किसी बंदे ने एक color prediction website बनाया उसके बाद उसको admin panel में जितने भी लोग उसको use कर रहे है उन सभी का wallet balance यहाँ पे उसको दिखेगा तो मान लोग के अभी जितने भी color prediction website चल रही है उनके मालिकों को दिखेगा कि लोगों के बास कितना करोडो करोडो balance है total मिला के बाद कर रहा हूँ उसके बाद होता क्या है कि जब वो जो amount guess करते है और जो waiting period start होता है guessing का time खतम हो गया उसके बाद वो जो आखरी के 30 second या 5 second या 6 second होते है उसमें वो जो admin होता है या वो बंदा होता है जो application चला रहा है वो अपनी admin panel खोल के ही बैठा होता है बहुत सारे लोग ये बोलते है कि वो automatic होता है नंबर साते रहते हैं अपने pattern के हिसाब से ये सब गलत है मैं यहापको आगे admin panel भी दिखाने वाला हूँ यह आप देख सकते है result का जो waiting time होता है वो जब start होता है तब वो admin panel खुलता है वहाँ पे क्या दिखता है आप देख लेना वो जो YouTube वीडियो से वो आप देख लेना उसमें वहाँ पे दिखाया जाएगा कि Red पे कितने लोगों ने यहाँ पे amount डाला है Green पे कितने लोगों ने amount डाला है और Violet में कितने लोगों ने अμαंट डाला है और यहां तक की ये भी वहाँ पे लिख्के आ जाता है कि किन-किन लोगों ने नमबर पे कितना कितना हैमांट जो है डाला है 0 पे, 2 पे, 4 पे, 6 पे, 8 पे, 1 पे, 3 पे, 5 पे, 7 पे, 9 पे तो अब क्या होता है वो जो admin होता है जिसका color prediction website है या तो जो इस website को चला रहा है वो क्या करेगा तो भाई वो देखेगा कि green या तो red दोनों मैंसे किस पे से कम में लगा है मान लोग कि green पे कम में लगा है तो वो क्या करेगा वो देखेगा आगे कि green में तो कम पे लगा है लेकिन किसी ने number पे ज्यादा नहीं लगा दिये तो 1 पे ज्यादा लगा है 5 पे ज्यादा लगा है 7 पे 9 पे लगा है और 3 पे तो लगा ही नहीं तो 3 को डाल देगा यानwind result भी green आएगा और number भी 3 आजाएगा इस तरीके से ये लोग काम करते है और सब के सामने जो है एक टिक का option होता है कि मतलब कौन सा result देना है तो वह लोग क्या करते है वहाँ पे टिक कर देते है कि भाया इसको result में आना है और वहाँ पे click कर देते है तो जब ये waiting time खतम होगा 30 second का या 6 second का तो तुरन उन्होंने जो उसी मतलब वह जो color prediction website होते है उनके जो source code के दवारा जो admin panel दिया जाता है ये रहा वह admin panel आप देख सकते है manage winning result समझ रहे आप यह automatic नहीं चलता है यह जो है चलाना पड़ता है जो color prediction website चलाता है वो यह सब चलाते हैं तो कितना बड़ा जोल है आप सोचिए ओके आगे मैं आपको बता दूँ कि बई कलर गेम है उसका विनिंग का रियालिटी क्या है तो दोस्तों अभी मैंने आपको बताया कि इस गेम में वही जितता है जो उस रेशियो में आता है जिस कलर का या नंबर का चुनाव कम से कम हुआ हो यहाँ फिर स जितना है 72 लोगों को डबल देने से अच्छा है कि ग्रीन वालों को जितना है तो यह जो ग्रीन में आते है जो लोग उनका अगर विनिंग हो जाता है और उन्होंने किसी का यूटूब वीडियो देख लिया होता है जिसमें यह बताया जाता है कि यह प्लस करो माइनस करो इंटू करो Okay तो भाई उनको लगता है कि वो ट्रिक्क काम कर गया या तो फिर उनको लगता है कि हमारा जो दिमाग है वो काम कर गया तो ये सब जोल में आपको नहीं पढ़ना है मैंने आपको दिखा दिया ये उनका ही admin panel है मैंने भी आपको दिखाया ये जो admin panel है वो उसी सब website का है आप भी वीडियोस देख सकते हैं कि खुद का color prediction website कैसे बनाए और किस तरह केसे उसमें admin panel पे work करें ये सब आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो अब बात करते हैं कि color game का earning reality क्या है तो दोस्तो यहां से कौन कमाता है तो भाई game का developer जो इसको चला रहा है जो इसका मालिक है ओके वही ज़्यादा कमाएगा और दूसरा game के promoters जो इसको promote करके छोड़ देंगे आपको बोलेंगे वीडियो के description में link है या तो telegram पे जो है आपको link देते है आप हरोगे जीतोगे तो भाई उनको profit होगा उनका commission बनेगा आप हरोगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा लेकिन वो promoter जो आपको link दे रहा है उसको जो है यहाँ पे तगड़ा benefit होगा यहाँ पे game के agent जो telegram group चला रहे है या तो फिर जो है सामने से agent बने जाते है कि वाई मैं जो है आपका group चलाऊंगा यह है वो है वो लोग भी यहाँ से पैसे कमाते है और आप जो है यहाँ पे कुछ समझ नहीं पाते है और उनकी link के द्वारा join हो जाते है वो बताते है कि हम आपको daily prediction देंगे telegram के group में telegram group की सच्चाई वाला video भी मैंने बनाया हुआ है उसका भी video के description में link दे दूँगा आप वो video पूरा देखना और दोस्तों मैं आपको बता दूँ color prediction जितने भी website है उसमें most common जो problem है वो यही है कि अगर आप low investment करके high winning करोगे तो आपकी जो ID है वो block कर दी जाएगी बहुत सारे लोगों का यह problem होता है और इसका जो withdraw है अगर आपने ले भी लिया तो यहाँ पे आपका bank account जो है वो freeze हो सकता है क्योंकि यहाँ पे color prediction website है वो कही न कही illegal मानी जाती है और illegal ही है तो यहाँ पे क्या है कि हर किसी का पैसा हर किसी के पास घूमता रहता है color prediction website में क्या है किसी बंदे ने पैसा हारा किसी ने recharge किया किसी एक bank account में गया उसी से लोगों को withdraw मिलता है जो winning करता है तो किसी के साथ fraud हो गया किसी का recharge नहीं हुआ या किसी को पता चल गया कि मेरे जो ID है उसमें से पैसे चले गया है उसने cybercrime में complain किया तो वो जो main account है जिसमें recharge हुआ था वो अगर freeze होगा तो वहाँ से जिन जिन लोगों को withdraw गया है तो fraud landed transaction साथ layer में जो मतलब transaction बढ़ता है withdraw जाता है उन सभी का bank account भी freeze हो सकता है और यह most common यहाँ पे problem है अब देख लिजे search भी कर लिजे तो दोस्तो color prediction खेले या नहीं यह आपको इस वीडियो के द्वारा पता चल गया होगा अगर नहीं पता चलाया तो मैं बता दूँ कि यहाँ पे कोई भी trick वर्क नहीं करेगी no any trick will work here don't install game यहाँ पे यह जो game है इसको install भी मत करो और इसमें पैसे invest भी मत करो तो यहाँ पे मैं इस video बनाने के लिए इस video को बनाने के लिए यहाँ पे बहुत सारा analysis किया मैंने वो पूरा video देखा उसके बाद बता चला कि admin panel के द्वारा इतना बड़ा जोल हो रहा है और लोगों को लगता है कि यह जो है मतलब automatically चलता है pattern के हिसाब से तो दोस्तो वीडियो पसंद आया हो तो दिल से दिल तक ताली जरूर मार देना और ताली तो मुझे दिखेगी नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कॉमेंट कर देना तो मुझे लगए गया कि हाँ भाई आपको वीडियो अच्छा लगा और थोड़ा कुछ सीखने को मिला तो दोस्तो अगर आप color prediction website में invest करने जा रहा है थे और आपको ये वीडियो मिल गया तो मुझे comment section में जरूर बताईए आपने color prediction से कितना जीता कितना हारा वो भी मुझे comment section में जरूर बताईए और video कैसा लगा, वो भी मुझे comment section में जरूर बताईए ऐसी किस application और किस game का review चाते है वो भी मुझे comment section में जरूर बताईए मिलता है next video में, तब तक के लिए take care, bye जाई हिंद, जाई भारत